इस चिलचिलाती गर्मी में कुछ ठंडा खाने को मिल जाए और साथ ही वो हेल्दी हो तो सोने पे सुहागा। तो आइए फ्रेंड्स, हम एक ऐसी ही रेसिपी आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ हाफ़ लीटर दूध लिया है। हाफ़ लीटर दूध में से मैंने हाफ़ कप दूध बचाकर सारे दूध को उबलने के लिए रख दिया है। दूध के अकॉर्डिंग और आप जैसा मीठा खाना पसंद करते हो उस अकॉर्डिंग चीनी डाल दें। मैंने यहाँ 120 ग्राम चीनी लिया है। अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद हो तो आप थोड़ा बढ़ा सकते हैं, या अगर आप मीठा कम खाना पसंद करते हो तो थोड़ा चीनी घटा भी सकते हैं। और चीनी को दूध में डालकर हम बॉईल करेंगे जब तक कि चीनी अच्छी तरह से मेल्ट ना हो जाए। जब चीनी मेल्ट हो जाए तो तब हम हाफ़ कप दूध जो बचा के रखे हैं उस दूध में दो चम्मच custard पाउडर जो मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाता है उसे हम अच्छी तरह से घोल कर डाल देंगे। custard पाउडर को घोल के डालते समय, डालने के समय उसे अच्छी तरह से चला ले, क्योंकि custard पाउडर क्या होता है कि बर्तन के तले में जम जाता है, तो उसे हम अच्छी तरह से चला के उबलते दूध में डाल देंगे। दूध में डालने के बाद हम दूध को रेगुलर चलाते हुए पकाएंगे। custard डालने के बाद दूध को रेगुलर चलाना है। अगर दूध को आप रेगुलर नहीं चलाएंगे तो custard नीचे थिक होके चिपक जाएगा और custard में जले का टेस्ट आ जाएगा। इसलिए हमें custard को लगातार चलाते हुए मीडियम टू लो फ्लेम पर एक बॉयल आने तक पकाना है। बॉयल आने तक देखिए custard धीरे धीरे थोड़ी थिक हो रही है। आपको जिस कंसिस्टेंसी की custard पसंद हो उस कंसिस्टेंसी की बनाएं। ये custard मैं फ्रूट सलाद के लिए बना रही हूँ तो मैं इसे थोड़ी गाढ़ी बना रही हूँ। अगर आप इसे ड्रिंक के लिए बनाते हो तो इसकी कंसिस्टेंसी आप थोड़ी पतली रख सकते हैं। अब custard में उबाल आ गया है। इस स्टेज पे हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे हम लगातार चलाते हुए थोड़ी देर तक कुक करेंगे। और अगर आप लगातार चलाना नहीं चाहते हो तो बर्तन को लिड से अच्छी तरह से ढक दें। अगर आप बर्तन को लिड से अच्छी तरह से नहीं ढकेंगे तो custard के ऊपर मलाई आ जाती है, जिसे आप या तो आपको निकाल के फेंकना पड़ता है या वो खाने में अच्छी नहीं लगती है। तो उसे आप ढक के रखें। जब custard रूम टेम्परेचर पर आ जाए तो उसे आप किसी बाउल में करके उसे ढककर फ्रिज में ठंडा होने के लिए रख दें। फ्रिज में लगभग दो से तीन घंटे में ये ठंडा हो जाता है। तो इसे सर्व करने के लिए आप दो से तीन घंटे का इंतज़ार करें। इसके बाद मैंने यहाँ अपने पसंद के सारे फ्रूट्स को कट कर लिया है। यहाँ मैंने फ्रूट को कट करने के बाद custard में ऐड नहीं किया है। जनरली लोग custard में ही सारे फ्रूट को ऐड कर देते हैं। यहाँ मैंने फ्रूट को काट कर डायरेक्ट बाउल में डाला है। इससे क्या होता है कि अगर आपको किसी फ्रूट से एलर्जी हो या खाना बिल्कुल ही नहीं पसंद हो तो उस फ्रूट को आप स्किप कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ बाउल में सारे फ्रूट में से थोड़े-थोड़े डाल दिए हैं। आधा बाउल डालने के बाद, आधा बाउल में हम सारे फ्रूट के कटे हुए पार्ट को डालने के बाद इसमें custard को पोर करेंगे।
तो इस अनुसार से आप अपने पसंद के फ्रूट को डाल सकते हैं। और फ्रूट को custard में डाल के फ्रिज में रखने से क्या होता है कि एक से दो दिन बाद फ्रूट थोड़ा पानी छोड़ देता है या तो फ्रूट का कलर चेंज हो जाता है। केला, सेब कलर चेंज कर देता है और उसका custard की कंसिस्टेंसी थोड़ी रनी हो जाती है और उतनी टेस्टी भी नहीं लगती है। तो इस तरह से अगर आप custard बनाएँगे तो custard को आप बनाकर फ्रिज में ठंडा होने के लिए रख दें और जब भी आपको खाना हो फ्रेश फ्रूट को कट करें और इस तरह से सर्व करें तो ये हर बार आपको खाने में काफ़ी टेस्टी लगेगा। तो मैंने यहाँ बाउल में custard को पोर कर दिया है। आप चाहें तो एक लीटर दूध का भी custard बना कर रख सकते हैं। मैं, मेरी फैमिली छोटी है इसलिए मैं हाफ़ लीटर दूध का ही बनाई हूँ। अब मैंने यहाँ सारे बाउल में custard को पोर कर दिया है। इसके बाद हम बाउल के ऊपर थोड़े कटे हुए फ्रूट को गार्निश कर देंगे। आप चाहें तो इसमें ड्राई फ्रूट भी ऐड कर सकते हैं। तो आप भी इस तरह से custard बनाएँ और मुझे कमेंट में बताएँ कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी।